नाली बनवा दो। हाँ पानी सड़क बनवा दो नाली बनवा दो।
चाहते यहाँ पे नाली बन जाता तो ठीक रहता। हम बहुत परेशान हैं यहाँ से इस रो, रोड से।
नमस्कार, मैं शालिनी झा और आप देख रहे हैं Saugandh TV. कल हमने आपको ग्राउंड जीरो की रियलिटी जो है नागलोई और प्रेमनगर की झुग्गियों से दिखाई थी कि किस तरीके की वहाँ की स्थिति है, वहाँ पर विकास मॉडल किस तरीके से फेल नज़र आ रहा है, ये हमने आपको पूरी तरीके से दिखाने की कोशिश की थी। आज हम दिल्ली के ही एक ऐसे इलाके में मौजूद हैं जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आ, मानसरोवर पार्क का जो है वो मेट्रो स्टेशन है, फ्लाईओवर है यहाँ मेरे ठीक सर के ऊपर, और ये है लाल बाग झुग्गी, जहाँ पर आपको मैं स्थिति का अगर जायज़ा करा दूँ तो आप देख सकते हैं कितनी गंदगी है यहाँ पर, किन असुविधाओं को का जो है लोगों को सामना करना पड़ रहा है, और जिस तरीके से विकास मॉडल इन दिनों जो है चमक में नज़र आता है और एडवर्टीज़मेंट में नज़र आता है, अखबारों में नज़र आता है, लेकिन ग्राउंड ज़ीरो पर इसकी क्या रियलिटी है वो हम आपको एक बार फिर से दिखाएंगे। यहाँ की आम जनता से भी जान लेते हैं कि किन किन असुविधाओं का उनसे सामना करना पड़ता है। कि, कितने साल से आप यहाँ रह रहे हैं?
भवानी नाम है। यहाँ तो करीबन हो गए बीसों साल तक।
बीस साल में कोई सुधार हुआ है स्थिति में या कुछ ऐसा आपको लगता है कि बदला है, अभी तस्वीर बदली है या नहीं?
बदला है, थोड़ा बदला है।
हाँ,
पानी टंकी लग गई है और बत्ती बिजली आ रही, बत्ती लग गई हैं।
हाँ, हाँ। तो मतलब जिस तरीके से साफ सफाई का अभाव है यहाँ पर, विकास मॉडल जो कहा जा रहा है कि बहुत बेहतरीन है, तो उस पर क्या कहेंगे?
और उसमें कहेंगे कि बेटे नाली बन जाती तो और भी सही था, सड़क रोड रोड भी बन जाता, गंदगी बहुत है, गंदगी यहाँ पर बहुत है। रोड बन जाता, नाली बन जाती तो और अच्छी बात रही।
यहाँ भी कुछ बदला नहीं है। पानी की पानी की दिक्कत थी, पानी तो हाँ टंकी लग गई है। ये लाइट की दिक्कत थी, लाइट भी लग गया। ये सड़क के सड़क भी नहीं अभी कुछ हुआ नहीं, ना नाली बनी अभी। यही दो चीज़ की कमी है।
प्रशासन से आप लोगों ने बात नहीं की है इस बारे में?
हाँ की थी मगर कुछ हुआ नहीं,
प्रशासन नहीं सुनता आप लोगों की?
कुछ नहीं सुनता।
तो मतलब कोशिश की है कि मतलब इस मुद्दे पर आप जाकर बातचीत करें, क्योंकि सड़कों का हाल जो है वो बहुत बेहाल है और कैसी असुविधाओं का सामना आप लोगों को करना पड़ रहा है?
बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है।
दिक्कत होती है।
यहाँ पर हमारे सबके तो यही है जो हमारे सबके यही सुविधा चल रहा है।
क्या क्या असुविधाएं हैं आप?
सड़क वड़क नहीं बना हुआ है, ना नाली बनी हुई है हमारे सबके।
ये सब कुछ नहीं बना?
नहीं।
अच्छा, कितने साल से रह रही हैं आप यहाँ पर?
यहाँ तो बीस पच्चीस साल हो गया रहते।
लेकिन बीस पच्चीस साल में थोड़ी सी भी तस्वीर यहाँ की बदली है या नहीं बदली है?
यहाँ बदला है, थोड़ा बहुत बदला है, ये टंकी उंकी लग गई है और पानी वानी की सुविधा कर दिया है और लेट उट के बत्ती उत्ती के सुविधा कर साफ़ सफ़ाई नहीं नहीं हो रहा।
अच्छा या बुरा? साफ सफाई नहीं है लेकिन साफ सफाई बिल्कुल भी नहीं है।
नहीं आती थी पहले अब नहीं आती।
आपने तो प्रशासन से बात नहीं की आप लोगों ने?
किया था पता नहीं माँ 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 बाप करा होगा।
तो आप लोगों की यहाँ पर मतलब कोई प्रशासन सुनता नहीं है यहाँ पर, क्योंकि गंदगी बहुत है, साफ सफाई का तो बिल्कुल ध्यान नहीं रखा गया है।
नहीं यहाँ पे नहीं करते।
नहीं सुनते हैं वो लोग?
नहीं करते।
नाली बनवा दो, हाँ पानी सड़क बनवा दो, नाली बनवा दो। ये पानी जो टूटी का जाता नहीं है, पर ये न पानी तो दूर तक बह जाता, हमारे सबके घरों में बह जाता। ये नाली बनवा दो, सड़क बनवा दो।
असुविधाएं मतलब बहुत ज्यादा है।
हाँ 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 हाँ।
क्या, क्या कह रही हैं आंटी आप इसको लेकर?
हम कह रहे हैं कि बेटा ये नाली बन जाए तो अच्छा हो जाए। वो देखो गर्मी आ रही, मच्छर बहुत लगेंगे, कीड़े उड़े पड़ेंगे, देखो बहुत सी बीमारी होती रहती है। ये टंकी चलती है ना तब तो पानी फैलता है रोड में और कोई नहीं सुनता है बहन दीदी।
प्रशासन नहीं सुनता है आप लोग?
और इलेक्शन में जीत भी गए हैं, जब भी कोई सुनवाई नहीं हो रहा है।
अच्छा, इलेक्शन में जीत
अभी तक कोई भी नहीं आया। बोला था कि हमको जितवा दो, जहाँ तुम्हारी झुग्गिया वही तुम्हारा मकान, वही टंकी लगेगी, वहीं पे खम्मा गड़ेगा बिजली का, और ये सड़क रोड बनेगा।
कोई सुविधा नहीं हो रहा है यहाँ
नहीं है हमारे सबको गरीबों को कोई नहीं सुविधा, वोट ले लिया।
लिखाई पढ़ाई करके ले जाते हैं बस, और कोई शिकायत करने
हाँ
मतलब लिख के ले गए हैं, अभी तक आए नहीं है।
नहीं, कोई नहीं आया, कोई भी नहीं आया यहाँ पे।
कोई नहीं आया है,
नहीं, मका
करा लेते, करा के ले जाते, काम अपने निकाल के दोबारा आते नहीं यहाँ।
मतलब केवल वोट मांगने आते हैं और काम नहीं करते।
हाँ, यहाँ कुछ नहीं कर।
तो मैं उसको बोल रही हूँ आप आए छे दीदी, उसका ज़्यादा ही हो जाएगा, बेचारी चल फिर नहीं पाती है, पानी वानी लेके जाती है बाल्टी में, तो इसमें नाली में गिरना पड़ जाता, दूर नहीं चल पाती वो बेचारी, हाथ पाँव का बेचारी नहीं।
जी, क्या कह रही हैं आंटी आप?
अगर नाली सुविधा बन जाए तो तो थोड़ा सुविधा हमको भी हो जाए। अब देखो थोड़ा सड़क वड़क बन जाए, इसीलिए बोल रहे थे हम।
सड़क मतलब कितने साल से आप यहाँ रह रहे हैं अंकल?
अरे बेटी बहुत साल हो गए बेटा, नहीं बदली,
अभी तक भी तस्वीर नहीं बदली है यहाँ, कुछ भी सुधार नहीं हुआ है।
भी सुधार नहीं हुआ, खाली टंकी टंकी लगी है, इसको भी पानी पैसे
सुधार हुआ। जब पहले झुग्गी झोपड़ी जल गई थी ना, जब से यहाँ पे जो है ना कोई देखने के लिए नहीं आए।
अच्छा, क्या कह रही हैं आंटी आपके, क्या लेकर आई हैं आप?
ये ये नाली नहीं भर रहा है, अब पानी भर जाता पूरी सड़क भर में बच्चे ने
बच्चे खेलते रहते इसी नाली में।
एक एक करके, एक एक करके, हाँ क्या कह रही हैं?
नाली नहीं भर रहा, बहुत कीच।
ये क्या लेकर आई हैं आप?
सड़क बनवाओ, लगवा दो बिजली का, ये रोड बनवा दो,
सड़क बनवाने के लिए बाबू खम्भे लगवा दो बिजली का, रोड बनवाने को नहीं कोई नहीं सुन रहा दीदी, कोई नहीं।
रोड बनाने के लिए कोई सुन नहीं रहा है।
ये नाली नाली
गाड़ी मोटर निकलते बच्चे एक्सीडेंट हो जाते हैं, गाड़ी निकलता तो बच्चे के ऊपर गाड़ी आ जाता है यहाँ।
क्या कह रही हैं? अच्छा, बच्चों, बच्चों पे भी गाड़ी चढ़ा देते हैं।
हाँ, कोई कोई रुका, कोई शिकायत नहीं हो रहा है यहाँ।
नाली बनवा दो, नाली ये पानी भरा रहता है।
रास्ता है, तो दो बच्चे खेलते वोलते रहते हैं तो गाड़ी वगैरह निकलते हैं ना तो पहिया फिसल जाता है, तो बच्चों का बिल्कुल पाँव वाँव में दिक्कत हो जाता है, तो उठने उठने को देखो दीदी खाने का तो औकात नहीं, इलाज कहाँ से कराएंगे बच्चों का।
बिल्कुल सही बात है। तो ये आपने यहाँ पीछे हो,
देखो ये
ये देखिए रास्ता जो है वो बिल्कुल ही बिल्कुल चौड़ाई नहीं है रास्ते में। अगर एक तरफ झुग्गी है तो दूसरी तरफ नाली है और स्थिति क्या है वो आप देख लीजिए कि कितनी ज़्यादा गंदगी है और इन गंदगी के कारण जो है वो कितनी ज़्यादा बीमारियां फैल सकती हैं और लोगों को किस तरीके से जो है सामना करना पड़ता है कठिनाइयों का। ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर किस तरीके से जो है आजीविका जो है वो कैसे दिन प्रतिदिन जो है यहाँ के लोगों को असुविधाओं का जो सामना करना पड़ रहा है वो हमने आपके ज़रिए जो है वो दिखाने की कोशिश की है। और भी तस्वीरें मैं आपको दिखा देती हूँ कि जो नाली है वो यहीं तक सीमित नहीं है, पूरा जो रास्ता है आप देख सकते हैं कि फ्लाईओवर के नीचे ये झुग्गी झोपड़ी बनी है, लेकिन यहाँ पर जो असुविधाएं हैं जो इतनी ज़्यादा लोगों को परेशानी दे रही है, आ, लाइट लगवा दिया हो या फिर आ, पानी की सुविधाएं तो दे दी, लेकिन जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है किसी भी जगह के लिए वो होती है साफ़ सफाई। अगर साफ़ सफाई नहीं है तो वहाँ पर बहुत सारी बीमारियाँ फैलने का डर होता है। और यहाँ पर आपने लोगों की, महिलाओं की जो है वो तकलीफ़ सुनी कि किन तकलीफ़ों का सामना वो प्रतिदिन कर रही हैं। और साफ इन्होंने ये भी कह दिया है, हमने आपको कल की भी ग्राउंड रियलिटी में दिखाया था कि उन लोगों ने भी कहा था कि केवल वोट मांगने यहाँ पर नेता आते हैं, लेकिन वोट के बाद अपनी अपनी शक्ल यहाँ पर नहीं दिखाते हैं। तो वो नेता जो यहाँ पर वोट मांगने आ रहे हैं, इन लोगों से वोट मांगकर जो है वो सीट पा रहे हैं, गद्दी पा रहे हैं, लेकिन उसके बाद जनता को जो भूल जा रहे हैं। ऐसे में सवाल है कि अगर यही लोग आपको वोट ना दे तो जो आप सत्ता की गद्दी पर बैठे हुए हैं वो भी आपको नसीब नहीं होगा। एक नई ग्राउंड रियलिटी के साथ एक नए जगह पर आपको दोबारा रियलिटी दिखाएंगे और पूरा जो विकास मॉडल इन दिनों चमक, चम, चमक रहा है उसकी ग्राउंड जीरो से हम आपको रिपोर्टिंग दिखाते रहेंगे। फिलहाल इस समय मैं मौजूद थी मानसरोवर के लाल झुग्गी झोपड़ी में, जहां आपको मैंने पूरी तरीके से तस्वीरें दिखा दी हैं, लोगों को किन असुविधाओं का सामना करना पड़ रहा है ये भी मैंने आपको दिखा दिया है और उनकी मुंह ज़बानी भी आपने सुन लिया है। वीडियो में फिलहाल इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहें Saugandh TV के साथ। कैमरा पर्सन सुमित के साथ शालिनी झा, दिल्ली, Saugandh TV.
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।